हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Govt Exams Adda में। बच्चों, अगर आप भी CBSE के प्राइवेट इंप्रूवमेंट और compartment exam Form का इंतजार कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके बहुत काम की होने वाली है, क्योंकि इसमें हम शेयर करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। पहली बात तो बच्चों, अब आपका टर्म वन एग्जाम पॉसिबल नहीं लग रहा है, क्योंकि नौ नवंबर को CBSE क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के जिनका टर्म वन का एग्जाम होना है उनके रोल नंबर अपलोड करने जा रही है। उन बच्चों का रोल नंबर आ जाएगा, मतलब आप लोगों का अगर फॉर्म आता भी है तो रोल नंबर इन बच्चों के साथ नहीं आ पाएगा। दूसरी, पंद्रह नवंबर से इनके एग्जाम शुरू होने हैं, जो कि मुश्किल से एक सप्ताह का टाइम बचा हुआ है। और अब आप लोगों के फॉर्म अगर आते भी हैं तो दो सप्ताह कम से कम फॉर्म भरने का, उसके बाद कुछ टाइम प्रिपरेशन करने का, मतलब कि हर हाल में टर्म वन की तैयारी अब आप मत करें तो ज़्यादा सही है, क्योंकि टर्म वन का एग्जाम आपका नहीं होगा। तो कब आएंगे फॉर्म, क्या होगा पैटर्न, क्वेश्चन पेपर कैसे बनेगा, इन सब क्वेश्चन के बारे में ये वीडियो हम बना रहे हैं। उम्मीद है कि आपकी सारी शंकाओं का समाधान इस वीडियो में हो जाएगा। पहली चीज़ तो ये बच्चों कि टर्म वन का एग्जाम नहीं होगा, मतलब अगर आप टर्म वन की तैयारी कर रहे हैं तो इसको अब थोड़ा सा रोकने की ज़रूरत है और कंसंट्रेट करना है अगले एक्शन पे, जो कि हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अब कहा यह जा रहा है कि CBSE का जो compartment इंप्रूवमेंट और private exam वाला फॉर्म है वो नवंबर में हर हाल में रिलीज हो जाएगा। वैसे भी अभी CBSE के रजिस्ट्रेशन भी शुरू नहीं हुए हैं क्लास इलेवेंथ और नाइन्थ के, तो कहीं ना कहीं प्रोसेस थोड़ा सा डिले है। और Compartment थर्ड के बच्चे भी इस फॉर्म को भरेंगे, प्राइवेट इंप्रूवमेंट वाले भी इस प्राइवेट फॉर्म को, मतलब जो आएगा इसको भर पाएंगे। एक साथ में सबका फॉर्म भरवाया जाएगा। साथ में जो बच्चे एडिशनल सब्जेक्ट लेकर के एग्जाम देना चाहते हैं उनको भी मौका इसमें मिलेगा बच्चों। तो फॉर्म आएगा, ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो ये कि आपके एग्जाम्स होंगे कैसे। देखो, अब एग्जाम की दो पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं। जो आपका एग्जाम है वो दो पैटर्न पे करवाया जा सकता है। पहला पैटर्न ये कि आप लोगों के लिए स्पेशल एग्जाम करवाया जाए। अगर स्पेशल एग्जाम करवाया जाएगा तो फुल सिलेबस रहेगा और वहां पर न्यू क्वेश्चन पेपर पैटर्न आएगा, मतलब कि आपको एक नए क्वेश्चन पेपर पैटर्न पर अपना एग्जाम देना होगा। ये स्पेशल एग्जाम कंडक्ट करवा सकती है CBSE, जैसे हर साल compartment exam करवाती है, क्वेश्चन पेपर बनाती है, क्वेश्चन एग्जाम होता है क्वेश्चन पेपर का, वो आपके आंसर शीट की चेकिंग होती है, उसके बाद में आपके रिजल्ट आते हैं। तो उस तरीके से आपका एग्जाम करवा सकती है। इस कंडीशन में टर्म वन टर्म टू से आपका कोई भी लेना देना नहीं रहेगा, आपका एक अलग से एग्जाम होगा और उसी के रिजल्ट आएंगे, उसी के आधार पर आप पास या फेल जो भी होंगे वो घोषित कर दिए जाएंगे। जैसा कि आपने अभी पिछला एग्जाम देखा ही होगा कि रेगुलर कैंडिडेट का एग्जाम नहीं हुआ और आपका एग्जाम हो गया। तो जो सिलेबस पे एग्जाम पिछला हुआ था सेम सिलेबस यहाँ पर रहेगा, सेम क्वेश्चन पेपर फॉर्मेट रहेगा और उसी के आधार पर डिस्क्रिप्टिव पेपर आपको देना होगा, मतलब लिख करके परीक्षा आपको देनी होगी। दूसरा कंडीशन ये बन रहा है कि CBSE भाई ये इतना झमेला पाले क्यों, अब इसमें करेगी तो उसको अलग से काम करवाना पड़ेगा, अलग से क्वेश्चन पेपर डिजाइन करना पड़ेगा, अलग से एग्जाम करवाना पड़ेगा, दो दो बार तीन तीन बार एग्जाम होगा, क्योंकि एक टर्म एक टर्म वन का एग्जाम, फिर एक टर्म टू का एग्जाम, बीच में आपका एग्जाम, तो स्कूलों में पढ़ाई कब होगी। तो ऑब्वियसली ये वाला जो सिलेबस, ये वाला पैटर्न है, ये उतना फिजिबल लग नहीं रहा है। हालांकि CBSE करवा सकती है, लेकिन फिलहाल इसको हम थोड़ा सा अगर रोक दें और इसकी समस्याओं को देखते हुए हम इस पर विचार करें कि एग्जाम जो टर्म टू का होना है रेगुलर बच्चों का क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के, उन्हीं के साथ में आपका भी डिस्क्रिप्टिव पेपर करवा लिया जाए। इस कंडीशन में क्या होगा, इन बच्चों का जो एग्जाम होना है बच्चों, ये पैंतीस परसेंट सिलेबस पे बना हुआ है।
हेलो बच्चों, जब से पैंडेमिक स्टार्ट हुआ है तब से हम देख रहे हैं कि हमारे एजुकेशन पॉलिसीज़ में काफ़ी सारे चेंजेस हो रहे हैं और उसमें भी अगर आप CBSE के क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि रिसेंटली CBSE ने अनाउंस किया है कि बोर्ड्स के एग्जाम इस बार दो पार्ट्स में होंगे, जिसमें फर्स्ट पार्ट यानी कि टर्म वन एग्जाम नवंबर दिसंबर में होने वाला है, जो कि एम सी क्यू बेस्ड होगा, जिसमें चालीस नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ये काफ़ी रिसेंट चेंजेस हैं और हमें से बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं है कि इसे अटेम्प्ट कैसे करना है, क्योंकि कोई मॉक सीरीज भी अभी तक अवेलेबल नहीं है। लेकिन आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अनअकैडमी लेकर आया है खास आपके लिए all India mock test for class tenth and twelfth. इस टेस्ट के डिटेल्स कुछ इस तरह से हैं।
बच्चों, ग्यारह सितंबर से हर सैटरडे, संडे, मंडे, ट्यूसडे को शाम पाँच बजे क्लास टेंथ के मैथ और साइंस, क्लास ट्वेल्थ के physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy, business studies और इकोनॉमिक्स के टेस्ट करवाए जाते हैं। लेटेस्ट CBSE के एग्जाम पैटर्न के हिसाब से बनाए गए इस टेस्ट में आपको मिलेगा ऑल इंडिया रैंक और डिटेल्ड स्कोर कार्ड, जो कि आपको लाइव टेस्ट के बाद मिलेगा। डिटेल परफॉर्मेंस रिपोर्ट से आप पता कर पाएंगे अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस।
इतना ही नहीं बच्चों, टॉप थ्री विनर्स को मिलेगा प्लस सब्सक्रिप्शन थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक और हर सब्जेक्ट के टॉपर को मिलेगा one to one mentorship top educator से।
तो लर्नर्स, इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा आपको प्रैक्टिस करने के लिए आपके एग्जाम टर्म वन एग्जाम के लिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, अभी जाएं, फ्री में Enroll करें और यूज़ करें मेरा कोड जी ई ए। आप इसी कोड को यूज़ करके अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के किसी भी सब्सक्रिप्शन पे पा सकते हो ten percent off.
Thirty five percent क्यों? क्योंकि टोटल सेवेंटी परसेंट सिलेबस है, थर्टी परसेंट तो डिलीट कर दिया गया। थर्टी पर सेवेंटी परसेंट में से थर्टी फाइव परसेंट आया टर्म वन में और थर्टी फाइव परसेंट टर्म टू के डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए रखा हुआ है। तो इन लोगों का टर्म वन एग्जाम तो हो जाएगा। अब बचेगा टर्म टू। टर्म टू में आधे सिलेबस से क्वेश्चन पेपर आएगा और डिस्क्रिप्टिव टाइप का आएगा, मतलब क्वेश्चंस कम रहेंगे, टाइम भी आपको कम ही मिलेगा, टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा और उसी के हिसाब से आपको अपनी तैयारी करनी होगी। तो ये वाला सिलेबस भी, ये इसको भी फॉलो कर, कर सकती है CBSE. अब अगर इसको फॉलो करेगी तो CBSE को दो फायदे होंगे। पहला फायदा ये कि अलग से क्वेश्चन पेपर नहीं डिजाइन करना पड़ेगा, प्लस अलग से एग्जाम नहीं करवाना पड़ेगा। इन्हीं बच्चों के साथ में मार्च अप्रैल में आपकी परीक्षा कंडक्ट करवाई जा सकती है और ज़्यादा पॉसिबिलिटी इसी चीज़ की है। एक प्रॉब्लम यहाँ आएगी कि आपका जब ये एग्जाम होगा थर्टी फाइव परसेंट सिलेबस पे, तो आपके चालीस मार्क्स के या पैंतीस मार्क्स के पेपर आएंगे थ्योरी वाले। भाई जो क्वेश्चन पेपर अस्सी मार्क्स के होते हैं वो चालीस मार्क्स के आएंगे और जो सत्तर मार्क्स के होते हैं वो आएंगे आपके पैंतीस मार्क्स के। तो इन मार्क्स का क्या होगा, इतने पे तो आप पास माने नहीं जाएंगे या इतने पे तो आपका रिजल्ट बन नहीं सकता। तो CBSE ये कर सकती है कि इन मार्क्स को जस्ट दुगना कर दे, जो आपका रिजल्ट आए, जितना नंबर आप पाएँ टर्म टू में, उस मार्क्स को सेवेंटी या एट्टी में कन्वर्ट करके कंप्यूटराइज्ड और आपको आपका रिजल्ट दे दे। तो फिजिबिलिटी इसमें ज़्यादा है, ज़्यादा फिजिबल है CBSE के लिए ये एग्जाम कंडक्ट करवाना। वैसे CBSE इसको भी करवा सकती है और इसको भी करवा सकती है।
अब मुद्दा ये है कि आपको क्या करना चाहिए। आपको भले ये दोनों नहीं पता है भाई, ये ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो आप कब सेफ हो? अब कुछ बच्चे गलती यही करेंगे, कुछ बच्चों में ये होगा, या तो कुछ लोग पूरा पढ़ डालेंगे, कुछ लोग खाली टर्म टू का पढ़ेंगे। अब देखो बच्चों, अगर आप खाली टर्म टू का पढ़ते हो तभी नुकसान है, पूरा पढ़ते हो हो सकता है खाली टर्म टू का आए तभी आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी जब तक आपका नहीं आता है फॉर्म, CBSE के प्राइवेट इंप्रूवमेंट और compartment exam के फॉर्म नहीं आते हैं, तब तक आपको एक या डेढ़ महीने के लिए, जब तक आप फॉर्म नहीं भर देते और कंफर्म नहीं हो जाता कि सिलेबस क्या होगा, पेपर पैटर्न क्या होगा, तब तक आपको एक काम करना है। एक काम ये करना है कि जो टर्म वन का सिलेबस है उसको छोड़ देना है। जो पैंतीस परसेंट सिलेबस टर्म वन में आना है उसको बिल्कुल छोड़ दीजिए। इसलिए छोड़ दीजिए क्योंकि अगर आपका टर्म टू के साथ में एग्जाम होता है और पैंतीस परसेंट सिलेबस पे होता है तो टर्म वन का सिलेबस नहीं पूछा जाएगा। मतलब कि आपको इसी में से क्वेश्चन पेपर बनेगा और यही एग्जाम देना पड़ेगा। इन केस अगर आपका स्पेशल एग्जाम होता है, ये वाला होता है, तो भी टर्म टू भी पूछा जाएगा, टर्म वन भी पूछा जाएगा। तो अभी तक तो आपने टर्म वन की पढ़ाई की होगी या नहीं की होगी, छोड़ो उसकी बात नहीं करते। टर्म टू का सिलेबस अब आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। अगर फुल सिलेबस आएगा तब भी उसमें टर्म टू इंक्लूड होगा, अगर खाली टर्म टू का पूछेगा तब भी टर्म टू इंक्लूड होगा। तो एक महीने की जो पढ़ाई है वो आपकी वेस्ट नहीं जाएगी और जो ये दुविधा वाली स्थिति है इसमें भी आप फायदे में रहोगे। सिलेबस कहाँ से मिलेगा? इसके लिए CBSE की वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पर CBSE एकेडमिक का एक ऑप्शन दिखेगा, उसमें जाइए और वहाँ पर करिकुलम दिया होगा, एक टैब मिलेगा, करिकुलम का बटन मिलेगा, उस पर जाकर के और टर्म वाइज करिकुलम डाउनलोड कर लीजिए। उसमें जो टर्म टू का सिलेबस है उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। हमने अपने बच्चों से बताया है और हम बता रहे हैं एक एक करके सभी बच्चों को जो हमारे ऑनलाइन सपोर्ट ग्रुप में जुड़े हुए हैं, और उन्होंने टर्म टू की पढ़ाई स्टार्ट कर दी है। अब टर्म वन एग्जाम होना ये कंफर्म हो गया है कि नहीं हो पाएगा आप लोगों का, तो टर्म टू की पढ़ाई जितनी जल्दी स्टार्ट कर दो। अब टर्म टू में क्या होगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप का पेपर होगा, मतलब लिख करके एग्जाम देना होगा और इसकी प्रैक्टिस आपको है। आप एक एक एग्जाम तो कम से कम एक एग्जाम तो दे ही चुके हो, कुछ बच्चे दो या तीन एग्जाम दे चुके होंगे बोर्ड का, तो कैसे पेपर वगैरह आता है ये सब पता है। हाँ, सैंपल क्वेश्चन पेपर इसका एक अलग से आएगा, CBSE जारी करेगी, अब की बार उसने जारी नहीं किया है, अभी तो टर्म वन ही होना है। तो बस परेशान मत हो, जितनी गाइडेंस की ज़रूरत होगी सब कुछ यहाँ से मिलेगा। हाँ, एक क्वेश्चन और कि जो क्वेश्चन हमने पूछा था पिछले उसमें आ, पिछले वीडियोस में हमने पूछा था पीपल वाला कि इसमें कितना कौन सा पेड़ है जो चौबीस घंटे ऑक्सीजन देता है, उसका सही उत्तर मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। उसका सही उत्तर होगा नन ऑफ these. कोई भी पौधा ऐसा नहीं है बच्चों जो रात में ऑक्सीजन रिलीज कर सके। क्यों नहीं होता है ऐसा? क्योंकि जो ऑक्सीजन का रिलीज होता है फोटोसिंथेसिस में वो फोटोलिसिस ऑफ वाटर के जरिए होता है, मतलब कि पानी टूट जाता है लाइट की उपस्थिति में और इसी वजह से ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है। तो रात में चूंकि लाइट नहीं है, सनलाइट नहीं है, इसलिए फोटोलिसिस होगा नहीं, और फोटोलिसिस नहीं होगा तो रात में ऑक्सीजन रिलीज नहीं हो पाएगा। फिलहाल हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके साथ में हैं, अच्छे से तैयारी कीजिए और अगर आपने टर्म टू की तैयारी शुरू कर दी है तो भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताइएगा बच्चों। All the best, may God bless you, thank you for watching this video.